नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। दोस्तों, जैसा कि आपने टाइटल के अंदर यहां पर देख लिया होगा कि आज हम लोग बात करने वाले हैं about the video door phone के बारे में, और video door phone उसमें भी पांच ऐसी बेस्ट ब्रांड्स कि आपके लिए कौन सी सही होगी। आज की तारीख में अगर देखा जाए तो video door phone का जो प्रचलन है वो कॉमन हो गया है। मतलब अगर आप फ्लैट बना रहे हैं, विला बना रहे हैं तो कंपलसरी हो गया है कि video door phone तो लोग लगाते ही हैं। अब video door phone कितने तरीके के आते हैं, क्या-क्या फीचर्स आते हैं और आपको कौन सा लेना चाहिए, क्या आपके लिए प्रिफरेबल है, ये तो आपको पता ही नहीं है। तो उसी के लिए आज ये पूरा वीडियो बन रहा है। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन इस वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सबसे पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर इलेक्ट्रॉनिक सिक्योरिटी मतलब आपकी सुरक्षा को लेकर जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है मार्केट में, मैं आपको प्रोवाइड करता रहता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहली बात करते हैं कि video door phone जो है वो आते कितनी तरह के हैं। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि video door phone आते कितनी तरह के हैं, क्या Technologies हैं, तभी तो आप डिसाइड कर पाएंगे कि आपको किस में जाना है। तो दोस्तों, सबसे पहली चीज कि video door phone यहां पर जो आते हैं, पहला आता है analog टाइप। अब ये जो analog टाइप के video door phone है, मतलब कि वो जो बेसिक video door phone है वो ही है। इसके अंदर कैट सिक्स का या फिर आपका थ्री प्लस वन वाला केबल यूज हो सकता है। कैट सिक्स का आज की तारीख में ज्यादातर यूज होता है और उसमें भी टू कोर ही केबल यूज होते हैं, तो वो लैन वाली टेक्नोलॉजी नहीं होती। यहां पर सिर्फ आपकी कोर यूज हो रही है कैट सिक्स की, तो कैट सिक्स टू कैट सिक्स यहां पर डाल दिया जाता है और आपका video door phone यहां पर चलता है। अब इस video door phone को जो है ना वो आप one is to one he operate कर सकते हैं, कि मतलब आपका एक आउटडोर है, दूसरा यहां पर आपका इंडोर है, बाहर से कोई भी आएगा बेल बटन दबाएगा और आप यहां से देख पाएंगे और उसके साथ में बातचीत कर पाएंगे। इधर आप अंदर वाला जो आपका इंडोर डिस्प्ले है वहां पर बटन दबाएंगे तो बाहर की जो चीजें हैं उसको आप देख सकते हैं और सुन सकते हैं। तो ये बेसिक टेक्नोलॉजी पे काम करता है। दूसरा जो video door phone आज की तारीख में जो सबसे ज्यादा चल रहा है वो है IP video door phone. अब ये IP video door phone क्या होते हैं? Same as it is with IP camera, जैसे कि आप देखते हैं। तो यहां पर क्या होता है, कैट सिक्स केबल यूज होता है। अब वो जो कैट सिक्स केबल है वो कैसे यूज होता है, आउटडोर है वहां से भी आप सीधा आपका जो स्विच है वहां तक केबल डाल दो, आपका जो इंडोर है उसका भी जो केबल है वो पीओई स्विच तक डाल दो, इसके बाद में उसको लिंक कर दो, आपका यहां पर चालू। अब आप ये पूछेंगे कि यार फिर analog और इसके अंदर फिर डिफरेंस क्या रहा। सबसे पहली चीज आ जाती है दोस्तों यहाँ पर कैमरा की क्लैरिटी, क्योंकि यहाँ पर जो कैमरा यूज हो रहा है वो IP वाला कैमरा यूज हो रहा है। इसके साथ साथ में दोस्तों इसमें थोड़े से एड ऑन फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि अगर ये इंटरनेट पे डाल दिया मतलब कि आपको मोबाइल की एप्लीकेशन मिल गई। अब जैसे ही मोबाइल की एप्लीकेशन मिली तो जो भी चीजें यहाँ पर आप इंडोर में देख पा रहे हैं वही आप आपकी मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर भी देख सकते हैं। उसके साथ साथ में नोटिफिकेशन मिल जाते हैं और भी बहुत सारी चीजें हैं जो यहाँ पर आप IP video door phone के थ्रू कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों एक थर्ड टाइप और आती है। अब उसमें क्या है कि ये वाले जो IP video door phone है वो analog से महंगे होते हैं।
तो ब्रांड्स ने ये सोचा कि क्यों ना यार इसके अंदर एक हाइब्रिड सिस्टम तैयार कर लिया जाए। तो यहाँ पर एक hybrid IP video door phone भी आते हैं। अब ये hybrid IP video door phone क्या होते हैं, जिसके अंदर जो आपका आउटडोर है वो तो यहाँ पर IP वाला रहेगा और जो आपका स्क्रीन है वो analog रहेगा। तो यहाँ पर कॉस्ट कम हो गई और ये जो कैमरा है वो आप आपकी एप्लीकेशन के ऊपर एक्सेस भी कर सकते हो, दोनों काम हो गए। तो यहाँ पर आप हाइब्रिड में भी जा सकते हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर और रेट वरी करती है अबाउट द जो इसकी स्क्रीन होती है, इंडोर की जो स्क्रीन होती है उसके ऊपर। यहाँ पर कॉमनली जो आज की तारीख में इंडोर की स्क्रीन है वो 7 इंच की होती है। इसके बाद में आपको 8 इंच देखने के लिए मिल जाती है और अभी लेटेस्ट ट्रेंड के अंदर चल रहा है कि आपको 10 इंच की जो डिस्प्ले है इंडोर वाली वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलती है। इसी के बेस पे तय होगा कि आपको वो जो video door phone है वो कितना महंगा, मतलब आपके बजट में लेना है, नहीं लेना है, क्या करना है। सो ये हो गई ओवरऑल। यहाँ पर इतनी तरह के video door phone आते हैं, इतनी तरह की क्वालिटी और टेक्नोलॉजी आती है। अब इसके अलावा ब्रांड्स के अकॉर्डिंग थोड़े बहुत फीचर प्लस माइनस होते हैं, लेकिन हमें जो कॉमन फीचर यूज करना होता है वो क्या होता है कि भाई कोई भी विजिटर या फिर गेस्ट आया, अगर उसने इंडोर की बटन दबाई, हमें यहाँ पर कम्युनिकेशन करने के लिए उसके फुटेज मिल गए और हम उसे कम्युनिकेट कर रहे हैं। फिर अब इसको आप कितना एक्सपांड करना चाहते हो, आपको एक इंडोर लगाना है, आपको दो इंडोर लगाने हैं, आपको चार लगाने हैं, तो वो आपके अकॉर्डिंग आप कर सकते हो if this is for the single flat. अब दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि ब्रांड कितनी आती है। दोस्तों video door phone के अंदर बहुत सारी ब्रांड्स यहाँ पर आज की तारीख में मार्केट में अवेलेबल है, लेकिन हमारे लिए कौन सी बढ़िया होगी उसके बारे में हम बात करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर video door phone के अंदर जो अमूमन जो ज्यादातर मैंने जो ब्रांड देखी है वो यहाँ पर है, आपके पास में एक Hikvision है, एक CP Plus है, एक आपके पास में यहाँ पर Dahua है, पैनासोनिक है, गोदरेज है। इस तरह की यहाँ पर आपको रेगुलर ये जो ब्रांड है वो सबसे बढ़िया यहाँ पर video door phone आपके लिए बनाती है। अब इस video door phone के अंदर आप ये पूछेंगे कि अब बढ़िया कौन सी है, तो देखो ये जो भी मैंने आपको अभी ब्रांड बनाई, मतलब कि नंबर 1 पे Hikvision, नंबर 2 के ऊपर आपकी CP Plus, नंबर 3 पे आपकी Dahua, नंबर 4 पे आपका आ गया यहाँ पर गोदरेज, नंबर 5 पे आ गया यहाँ पर पैनासोनिक और नंबर 6 पे यहाँ पर आ जाता है Hawkvision. Hawkvision के ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाए, काफी अच्छी ब्रांड है और मैंने रिव्यू किया है, जैसे कि आप यहाँ पर वीडियो देख पा रहे होंगे। इनका तो 8 इंच वाला डिस्प्ले आता है और काफी सारे फीचर्स आते हैं। मैं खुद अपने घर पर करीबन पिछले 4-5 महीने से इस ब्रांड को यूज कर रहा हूं और मुझे काफी अच्छे रिजल्ट्स यहां पर देखने के लिए मिले। तो Hawkvision भी one of the best brand यहां पर निकलकर सामने आ रही है। तो ये जो 5 से 6 ब्रांड जो मैं आपको बता रहा हूं यहां पर ये बढ़िया है। पैनासोनिक मैं आपको यहां पर रिकमेंड नहीं कर रहा फिलहाल, क्योंकि पैनासोनिक पहले बहुत अच्छे video door phone बनाती थी, सर्विस सपोर्ट काफी अच्छा था, लेकिन पिछले करीबन 1-2 साल से मैं यहां पर देख रहा हूं कि पैनासोनिक के अंदर जो सर्विस सपोर्ट है about the video door phone को लेकर वो इतना अच्छा नहीं रहा। मतलब मेरा खुद का पर्सनल जो एक्सपीरियंस है वो अच्छा नहीं है। तो आप यहां पर Hikvision के साथ में जा सकते हो, आप CP Plus के साथ में जा सकते हो, आप यहां पर Hawkvision के साथ में जा सकते हो, गोदरेज के साथ में जा सकते हो, Dahua के साथ में जा सकते हो। तो ये जो पांच ब्रांड है, इस पांच ब्रांड से रिलेटेड आपको जो video door phone अगर आप बाय करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। इसके अलावा भी video door phone में और भी बहुत सारी चीजें आती हैं, जैसे कि आपका अगर विला सिस्टम है, वहां पर आप इंडोर मल्टीपल लगाना चाहते हो लेकिन आउटडोर आप एक ही रखना चाहते हो, तो इसमें वन वाला, टू वाला, फोर वाला और लॉबी वाला भी यहां पर अवेलेबल हो जाता है, जिसके बारे में अगर मैं अभी बात करने जाऊंगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा। तो मोस्ट ऑफली आपको दोस्तों एक नॉर्मल सा एक आइडिया आ गया होगा कि video door phone की टाइप्स कितनी है, टेक्नोलॉजी कितनी है और आपके बजट के अकॉर्डिंग आपको कौन सी ब्रांड प्रिफरेबल है। तो ये इतनी ब्रांड मैंने बताई जो मेरे हिसाब से बढ़िया है, आप इसके साथ में जा सकते हो। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं अबाउट द प्राइसेस के बारे में। दोस्तों analog video door phone है ना, वो पांच हजार रुपए से अप्रोक्सीमेट शुरू हो जाते हैं और सात आठ हजार दस हजार रुपए तक में आपको analog वाला मिल जाएगा। अगर आप यहां पर हाइब्रिड के अंदर जाना चाहते हो तो दस हजार से पंद्रह हजार की रेंज में आपको hybrid मिल जाएगा। अगर आप यहां पर IP के अंदर जाना चाहते हो तो आपको बारह हजार, पंद्रह हजार रुपए से लेकर बीस, बाईस, पच्चीस हजार रुपए तक में आपको IP video door phone भी मिल जाएगा। इसके अलावा भी प्रीमियम कैटेगरी एक और आती है जो कि लग्जरीज जो चीजें होती है, लग्जरीज विला बना रहे हैं तो वहां पर यूज होती है। उसके अंदर टेक्नोलॉजी तो सेम रहती है लेकिन उसका जो लुक होता है वो थोड़ा सा चेंज कर दिया जाता है, थोड़ा सा प्रीमियम लुक होता है। सो, ये सब अपने बेसिक्स हैं जो कि हम लोगों को यूज करने चाहिए। लग्जरी के बारे में हम फिर कभी बात करेंगे, और अगर इसके बारे में और डिटेल में अगर आप कुछ जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि video door phone कैसे इंस्टॉल करते हैं या फिर कंपैरिजन वाले वीडियोस देखना चाहते हैं, तो आप यहां पर कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बता सकते हैं ताकि मैं उसके ऊपर वीडियो लेके आऊं। मुझे पता तो चले यार आप लोग चाहते क्या हैं। सो, मुझे लगता है कि आज का ये जो इंफॉर्मेटिव वीडियो है video door phone के बारे में, टॉप ब्रांड्स के बारे में आप लोगों को समझ में आया होगा, टेक्नोलॉजी के बारे में कुछ अच्छी इंफॉर्मेशन मिली होगी। अगर इंफॉर्मेशन मेरी अच्छी लगी है तो आपको दो ही चीजें करनी है यहाँ पर, हमारे इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और जो आपके सुझाव हैं तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। मिलते हैं किसी नए वीडियो में इसी तरह की कुछ नई इंफॉर्मेशन के साथ में, तब तक आप सब लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।